नमस्कार, आपके साथ मैं रोहित कुमार। नीतीश कुमार के अधिकारियों के खिलाफ हल्ला बोलने वाले मदन सहनी अचानक से पलटी मार गए हैं और मदन सहनी नीतीश कुमार से इस्तीफा, उनसे मिलने के लिए जब पहुंचे इस्तीफा लेकर के, तो सामने के दरवाजे से गए और भागे तो पीछे के दरवाजे से। क्या हुई पूरी कहानी और किस तरीके से नीतीश कुमार से मिलने के बाद मदन सहनी ने पलटी मार ली है, बताते हैं पूरी खबर में। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मुलाकात के बाद अफसरशाही पर बयान देने वाले और इस्तीफे की घोषणा कर चुके मंत्री मदन सहनी ने पलटी मार दी है। मुख्यमंत्री आवास में करीब दो घंटे रहने और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मुलाकात के बाद मंत्री जी सीएम हाउस के दूसरे दरवाजे से बैक निकल गए हैं। मुख्य द्वार पर मीडियाकर्मी उनका इंतजार करते रहे, लेकिन समाज कल्याण मंत्री मीडिया से नजरें चुराते हुए चुपके से ही पीछे के दरवाजे से निकल गए। एक जुलाई को ही मंत्री मदन सहनी ने इस्तीफे की घोषणा की थी। अन्य मंत्रियों से इस्तीफा देने की को जो है उन्होंने प्रेरित किया था, सलाह दी थी, कहा था कि bihar के जो अधिकारी हैं वो सुनते नहीं हैं। कहा तो ये भी जा रहा है कि सीएम नीतीश कुमार से मिलने के बाद मदन सहनी का सारा गुस्सा ही जो है वो शांत हो गया है। मुख्यमंत्री ने पहले मंत्री को बुलाया, उसके बाद समाज कल्याण विभाग के अपर मुख्य सचिव अतुल प्रसाद को भी तलब किया। अतुल प्रसाद करीब चालीस मिनट तक मुख्यमंत्री आवास में रहे। इस दौरान ट्रांसफर को लेकर के जो विवाद उपजा, जिस पर चर्चा हुई, बताया जाता है कि उस विवाद का रास्ता निकाला गया। इधर समस्या का समाधान होने के बाद मंत्री मदन सहनी जो अफसरशाही के खिलाफ इस्तीफे का ऐलान कर चुके थे, उनका गुस्सा भी ठंडा पड़ गया। तेवर नम हुए तो साहब पीछे के दरवाजे से चुपके से निकल गए। वैसे उनके पास बोलने के लिए बचा भी क्या था? क्या अब भी मदन सहनी यह बात कहेंगे कि bihar में अफसरशाही है, मंत्रियों की कोई वैल्यू नहीं है? ये सवाल आज भी कायम है। बड़ी बात यह है कि सीएम नीतीश कुमार जो हैं, ये पहले शुरुआत में खबर आई कि नीतीश कुमार ने मिलने का वक्त नहीं दिया, लेकिन खबर ये थी कि नीतीश कुमार की आंखों के ऑपरेशन की वजह से किसी से भी आ, को भी अपॉइंटमेंट नहीं दिया जा रहा था। लिहाजा मदन सहनी ने जब इस्तीफे का ऐलान किया, यानी कि एक जुलाई को, उसके बाद दो तारीख तक वो patna में रहे, इंतजार करते रहे कि उन, उनके मामले में हस्तक्षेप होगा, बुलाया जाएगा। लेकिन जब कोई भाव नहीं मिला तो वो दिल्ली चले गए, bihar निवास में कमरा बुक कराया और उसके बाद वहां से ऋषिकेश और हरिद्वार के लिए गए। और उसके बाद जब वो पहुंचे patna तो सीएम नीतीश कुमार ने उनको बुलाया और उनके विभाग के उस वरीय अधिकारी को भी बुलाया जिनसे उनकी तनातनी चल रही थी। बड़ी बात यह कि मदन सहनी ने सीधे सीधे सरकार पर ही सवाल खड़े किए और साथ साथ ही सवाल खड़े किए उन अधिकारियों पर जिनको नीतीश कुमार का बेहद खास या फिर करीबी कहा जाता है। मदन सहनी ने अपने आरोपों में ये कहा कि bihar में अगर किसी के अंदर में ज़मीर बचा होगा तो वो इस्तीफा दे देगा, यानी कि कई मंत्रियों से इस्तीफा देने की बात तक कही और उनके समर्थन में रामसूरत राय समेत कई जो चेहरे हैं वो सामने आए और सबने इस बात को दब, दबी जुबान माना कि bihar में जो अफसरशाही है वो पूरी तरीके से चरम पर है। इन तमाम खबरों के बीच में अब मदन सहनी सीएम नीतीश कुमार से मिलने पहुंचे और जब पहुंचे तो सीएम नीतीश कुमार के साथ उनके करीब दो घंटे तक मुलाकात हुई, बातचीत हुई। उनके विभाग के उस आला अधिकारी को भी बुलाया गया जिसके वजह से ये पूरा विवाद उपजा।
तमाम चीज़ों को जो है सुलझाने की कोशिश हुई और उसके बाद लगता है कि मदन सहनी मान गए। शायद यही वजह है कि अब उनके पास जवाब के लिए कोई शब्द या कोई बयान नहीं था, लिहाजा पीछे के दरवाजे से निकल गए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।